अगर आप Shardiya Navratri में माई शारदा के पावन धाम मैहर की यात्रा में आने वाले हैं तो यहाँ मिलेगा आपको मात्र दस रुपये में भरपेट भोजन। विश्व प्रसिद्ध मां शारदा मंदिर मैहर में मां शारदा प्रबंधन समिति द्वारा संचालित अन्नकूट रसोई में मात्र दस रुपये में भरपेट भोजन कराया जा रहा है। यहाँ प्रतिदिन सुबह ग्यारह बजे से भंडारा शुरू होता है और तीन बजकर तीस मिनट में समाप्त हो जाता है। अगर आप भी दस रुपये में भरपेट भोजन का आनंद लेना चाहते हैं तो मां शारदा मंदिर के प्रवेश द्वार की सीढ़ियों पर बाईं ओर बने अन्नकूट में स्वादिष्ट भोजन का आनंद ले सकते हैं। अन्नकूट के प्रबंधक सुरेश गर्ग ने बताया कि इस अन्नकूट की स्थापना 1 जनवरी 2010 में मां शारदा प्रबंधन समिति की ओर से की गई थी, जिसका उद्देश्य दूर दराज से आए श्रद्धालुओं को सस्ते दरों पर भरपेट भोजन उपलब्ध कराना है। वहीं अगर शारदीय मेले की बात की जाए तो यहाँ खाने वालों की संख्या 6000 से 7000 तक हो जाती है। सामान्य दिनों में यहाँ भोजन करने वालों की संख्या प्रतिदिन 1000 से 1100 रहती है और समय 11 बजे से 3:30 तक, लेकिन Shardiya Navratri मेला में इस भंडारे को बृहद रूप दे दिया जाता है। तब यहाँ भंडारा सुबह सात बजे से रात्रि नौ बजे तक संचालित होता है, जिसमें छः से सात हज़ार लोग भोजन करते हैं।
माँ शारदा देवी के श्री चरणों में इस अन्नकूट की शुरुआत दिनांक एक जनवरी 2010 से हुई है। तब से अनवरत यह भंडारा माता रानी के दर्शनार्थ आए श्रद्धालु भक्तों की सेवा में आयोजित हो रहा है। यह भंडारा दैनिक रूप से प्रातः 11 बजे से सायं तीन तीस तक श्रद्धालु भक्तों की सेवा में चलता है। नवरात्र अवधि में इस भंडारे को विशाल रूप दिया जाता है। इस भंडारे को प्रातः सात बजे से रात्रि नौ बजे तक श्रद्धालु भक्तों की सेवा में चलाया जाता है। यह भंडारा माँ शारदा देवी मंदिर प्रबंध समिति द्वारा संचालित है और आने वाले श्रद्धालुओं के दान से संचालित हो रहा है। जो भी रात दान में हमें प्राप्त होती है, उससे अगले दिवस प्रसाद तैयार कर हम श्रद्धालु भक्तों की सेवा में इस भंडारे को अर्पित करते हैं।
प्रतिदिन यहाँ कितने लोगों का भोजन बनता है?
रूप से आप सीजन में इस भंडारे में लगभग एक हज़ार से ग्यारह सौ व्यक्ति दैनिक रूप से भोजन प्रसाद पाते हैं। मेला अवधि में इस भंडारे को विशाल रूप दे दिया जाता है। उस दौरान लगभग पाँच से छः हज़ार व्यक्ति दैनिक रूप से इस भंडारे का प्रसाद ग्रहण करते हैं।